यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें मैं देख रहा हूँ, लोग आके अपनी अर्निंग रिवील कर रहे हैं। एक स्क्रीनशॉट होता है, एक वेब पेज होता है जहाँ पे हज़ारों डॉलर दिन के होते हैं और कभी-कभी महीने के पच्चीस हज़ार डॉलर, मतलब इतने ज़्यादा पैसे। आ, मैं फुल स्टैक कोडर हूँ, मुझे सी एस एस बहुत अच्छे तरीके से आती है, मैं बड़ी अच्छे से मैं कुछ भी मैं बना सकता हूँ। तो मेरे लिए कुछ भी हार्ड नहीं है कि मैं एडसेंस का एक डैशबोर्ड बना दूँ जहाँ पे मैं रिफ्रेश करके दिखाऊँ कि भैया तीन सौ डॉलर हैं, यस्टरडे और टुडे और सेवन डेज़ वाला फिल्टर लगाना मेरे लिए बहुत बड़ी बात नहीं है। उसके बाद अचानक क्या हुआ कि लोग पूरा एड्रेस बार यानी कि पूरा यू आर एल बार ही लोग हाइड करना स्टार्ट कर दिए, ब्लर करना स्टार्ट कर दिए। और जैसे ब्लर किए वैसे रेवेन्यू इनकी तीन सौ जो महीने की थी वो महीने की तीस हज़ार और तीन हज़ार डॉलर होना स्टार्ट हो गई। यंगस्टर ये सारी चीज़ें देख के पागल हो जा रहे हैं और उस पागलपन के साथ बहुत सारा पैसा स्पेंड कर रहे हैं, प्लगइन्स खरीद रहे हैं, थीम खरीद रहे हैं, उनके अफिलिएट लिंक से होस्टिंग खरीद रहे हैं, डोमेन खरीद रहे हैं और कहीं ना कहीं एक मिस गाइडेंस यूट्यूब पे चल रहा है। BLOGGING से ज़्यादा पैसा तो BLOGGING सिखाने में है, और हो भी क्यों ना। आज से साढ़े चार साल पहले जब मैंने यूट्यूब स्टार्ट किया था, इस कैटेगरी में कुछ दस से बारह क्रिएटर ही हम थे, यानी कि Hindi BLOGGING सिखाने वाले कैटेगरी में दस से बारह क्रिएटर ही थे जिनके वीडियोस लोग देखते थे, जिनके वीडियोस रेगुलरली आते थे, राइट। उसके बाद मैंने चैनल स्टार्ट किया और धीरे-धीरे चैनल पे ग्रोथ हुई और आज से डेढ़ साल पहले अगर देखा जाए तो चैनल मैंने डिसकंटिन्यू कर दिया था कुछ पंद्रह महीना पहले। और उस समय जब मैंने चैनल को डिसकंटिन्यू किया तो मुझे याद है कि इस चैनल पे आ, कुछ पैंतीस चालीस हज़ार सब्सक्राइबर थे और ये भी याद है कि टोटल इस कैटेगरी में कुछ पैंतीस से चालीस ही you know creator हुआ करते थे और जिनके मुझे नाम और चेहरे दोनों याद हैं, राइट। लेकिन आज साल भर बाद जब मैं ये यूट्यूब फिर से मैं शुरू कर रहा हूँ, इस चैनल को मैं फिर से स्टार्ट कर रहा हूँ और यूट्यूब पे अगर BLOGGING से रिलेटेड कुछ भी सर्च करता हूँ तो मुझे पाँच सौ से भी ज़्यादा चैनल दिखते हैं, शायद इनकी संख्या हज़ार भी हो सकती है। और सब कोई आज BLOGGING लोगों को सिखाने का ट्राई कर रहा है, कोई वर्डप्रेस सिखा रहा है, कोई प्लगइन कैसे इंस्टॉल करना है, कोई डॉलर की खेती कैसे होती है ये सिखा रहा है, कोई कुछ भी सिखा रहा है BLOGGING के बारे में। और सभी के पास अच्छे खासे सब्सक्राइबर हैं, राइट। किसी के पास बीस सब्सक्राइबर, किसी के पास बीस हज़ार और किसी के पास बीस लाख सब्सक्राइबर। तो आखिर ऐसा क्या हो गया कि इस कैटेगरी में आज हज़ारों क्रिएटर्स हैं जो BLOGGING छोड़ के BLOGGING सिखाने आ गए हैं, राइट। आज मुझे एक बात याद आ रही है, मेरे मामा जी की बात। एक इंसिडेंट आपको बताता हूँ। इंसिडेंट मेरे लिए था, बाकी एक बहुत नॉर्मल सा you know conversation था जो मामा जी के साथ मेरी हुई थी, मुझे याद है। एक बार क्या हुआ ना, मैं उनके ऑफिस पे गया। बेसिकली मामा जी का काम क्या है कि उनका एम्प्लॉयमेंट ऑफिस है। अब उस पर क्या होता है कि अलग-अलग कंट्री से क्लाइंट आते हैं, इंटरव्यूअर्स आते हैं और यहाँ के लोग जाके वहाँ पे इंटरव्यू देते हैं और उनका सिलेक्शन होता है। उसके बाद वो अलग-अलग कंट्री में कंस्ट्रक्शन के काम में, इलेक्ट्रिक के काम में, एसी के काम में, तरह-तरह के काम में अलग-अलग कंपनियों में, अलग-अलग कंट्रीज़ में लोग जाते हैं। तो एक बार ऐसे ही उनके ऑफिस पे मैं बैठा था, उस दिन इंटरव्यू था, कुछ लोग आए और उनमें से एक आ, कोई बंदा था जो सामने से मामा जी को नॉक किया कि अरे सर मुझे बाहर जाना बहुत ज़रूरी है, बहुत परेशान हूँ मैं। तो मामा जी ने उससे पूछा कि भाई क्या करते हो आप? तो उसने बोला कि सर मैं वॉल पेंटर का हेल्पर हूँ, यानी कि वॉल पेंटर कैटेगरी में, पेंटर कैटेगरी में मैं हेल्पर का काम करता हूँ। मामा जी उसके तरफ देखे और उसको हाथ में रोलर पकड़ा दिए, ठीक है। उन्होंने बोला कि अच्छा इस दीवार पे ऐसे करके मारो। उसने रोलर चलाया, उसके बाद उसको एक ब्रश दे दिए, उसने ब्रश भी चलाया। मामा जी ने बोला कि भैया तुम हेल्पर नहीं हो, तुम आज से वॉल पेंटर हो।
मैंने मामा जी से पूछा कि भाई आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, अगर वो हेल्पर है तो उसको वॉल पेंटर क्यों? तो उनका जवाब था कि कंस्ट्रक्शन के काम में अगर कोई कुछ नहीं कर सकता है तो वो ब्रश चला सकता है, यानी कि एक नल्ला आदमी भी वॉल पेंट कर सकता है। और अगर नहीं कर पा रहा है तो ये इतना आसान काम होता है कि मैं उसको तीन चार दिन में ट्रेनर से ट्रेन करा के उसको मैं बोल दूंगा कि भैया तुम वॉल पेंटर हो, और वो अग्री कर जाएगा। यानी कि अगर किसी को कुछ नहीं पता है कंस्ट्रक्शन के काम में तो वो वॉल पेंटर है। इस कैटेगरी में, हेल्पर कैटेगरी में अगर वो बंदा जाएगा तो बड़ी मुश्किल से दस से पंद्रह हज़ार रुपये घर पे भेज पाएगा। लेकिन अगर वो वॉल पेंटर कैटेगरी में जाता है, इस डेजिग्नेशन के साथ जाता है, तो बड़े आराम से बीस पच्चीस हज़ार रुपये घर पे भेजेगा, इसकी परिवार सुखी रहेगी, ये अच्छा रहेगा। तो उनकी जो ये बात थी ना कि भाई जिसको कुछ नहीं आता है वो ब्रश चला सकता है, वो बात आज मुझे याद आ रही है इस BLOGGing टर्म में कि भैया जिसको कुछ नहीं आ रहा है ना वो आज ब्लॉगर है, और जिसको BLOGGing नहीं आ रहा है ना उस उसको आज यूट्यूब पे आना है, राइट। अब यूट्यूब पे बहुत सारे लोग हैं, मैं इसमें सबको you know समेट नहीं रहा हूँ, उन्हीं में से एक मैं भी हूँ। मुझे याद है मैंने यूट्यूब साढ़े चार साल पहले स्टार्ट किया था। साढ़े चार साल पहले यूट्यूब आसान था, थोड़ा सा आसान था, और उससे कहीं ज़्यादा आसान था you know blogging. इतने ज़्यादा अपडेट नहीं आते थे, इतनी ज़्यादा वेबसाइट पेनलाइज नहीं होती आ, होती थी। आज अगर आप देखेंगे जितना चार सालों में अपडेट नहीं आया है, जितना चार सालों के अपडेट से आपकी वेबसाइट नहीं पेनलाइज हुई है, उतना इस तीन चार महीनों में जो अपडेट आए हैं उसमें आपकी वेबसाइट की बैंड बज गई है। बहुत सारे लोगों ने हिम्मत हार दिया है, राइट। तो मैं ये बोलूँगा कि यार गूगल ने कोई भी आ, कसर नहीं छोड़ा है आपकी वेबसाइट पेनलाइज करने में। इसके बारे में भी हम बात करेंगे कि एग्जैक्टली आपको क्या करना है, क्यों करना है, कैसे करना है, ये सारी भी बातें हम करेंगे। तो आखिर वजह क्या है कि लोग यूट्यूब पे शिफ्ट हो रहे हैं? आज मुझे लगता है कि भैया बहुत आसान है लोगों को सजेशन देना, लोगों के वीडियोस को कॉपी करना और समझना, क्योंकि देखो BLOGGING से इन क्रिएटर्स ने एक चीज़ समझा है कि भैया हम कॉपी राइटिंग करेंगे, भैया हम एक काम करेंगे, हम आर्टिकल को रीराइट करेंगे, हम स्पिन करेंगे और you know blog post कर देंगे। वही बुद्धि आज लोग यूट्यूब पे लगा रहे हैं, लोगों के वीडियोस को देख रहे हैं और उस वीडियो से नया कंटेंट बन जा रहा है या रीराइट करके उस वीडियो को एक नए तरीके से बोल दिया जा रहा है। ये आज़ादी यूट्यूब पे लोगों को मिल रहा है जिसका कोई भी प्लेगरिज्म स्कोर नहीं है, राइट। अगर आप ब्लॉगर हैं तो आप समझ रहे होंगे कि प्लेगरिज्म क्या होता है, राइट। तो आ, ये चीज़ मुझे लगता है कि यार आ, ये ये वजह है कि लोग यूट्यूब पे शिफ्ट हो रहे हैं, और कुछ खास वजह हैं जो दो तीन वजह मुझे लगता है आज उसी बारे में हम बात करेंगे, राइट। मैंने जब यूट्यूब स्टार्ट किया था मुझे लगता है कि मुझे सिखाने का कीड़ा बहुत ज़्यादा था। मैं आज जो वीडियो तीन मिनट की बन सकती है वो तीस मिनट का बना देता हूँ। I don't know मैं कैसे इतना ज़्यादा बोलता हूँ और इतना ज़्यादा लोग मुझे सुन भी पाते हैं। तो मुझे सिखाने का बहुत कीड़ा था। उस समय यूट्यूब करना थोड़ा सा हार्ड था, लेकिन BLOGGING बहुत आसान था। लेकिन मैंने BLOGGING को छोड़ के यूट्यूब किया और मैं ये सोचा था कि यार यूट्यूब के साथ साथ मैं BLOGGING करूँगा। मैंने काफ़ी सालों तक किया, लेकिन आज मैं फील करता हूँ कि यूट्यूब अगर आप कर रहे हो तो आप BLOGGING के लिए समय नहीं निकाल पाओगे, और अगर BLOGGING से अच्छे पैसे आएंगे तो कोई यूट्यूब पे आके BLOGGING नहीं सिखाएगा। आज यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें मैं देख रहा हूँ, लोग आके अपनी अर्निंग रिवील कर रहे हैं। एक स्क्रीनशॉट होता है, एक वेब पेज होता है जहाँ पे हज़ारों डॉलर दिन के होते हैं और कभी-कभी महीने के पच्चीस हज़ार डॉलर, मतलब इतने ज़्यादा पैसे।
और अगर इतने ज़्यादा पैसे हैं तो लोग रिवील क्यों कर रहे हैं? बहुत सारी चीज़ें दिमाग में आती है। एज अ वेबसाइट डिज़ाइनर मैं you know YouTube पे आज वर्डप्रेस सिखा रहा हूँ, एलिमेंटर लोगों को सिखा रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन उससे पहले मैं एक कोडर हूँ, uh, मैं फुल स्टैक कोडर हूँ, मुझे सी एस एस बहुत अच्छे तरीके से आती है, मैं बड़ी अच्छे से मैं कुछ भी मैं बना सकता हूँ। तो मेरे लिए कुछ भी हार्ड नहीं है कि मैं एडसेंस का एक डैशबोर्ड बना दूँ जहाँ पे मैं रिफ्रेश करके दिखाऊँ कि भैया तीन सौ डॉलर हैं, यस्टरडे और टुडे और सेवन डेज़ वाला फिल्टर लगाना मेरे लिए बहुत बड़ी बात नहीं है। पहले क्या होता था ना कि यूट्यूब पे लोग बड़ी अच्छे से सब कुछ दिखाते थे कि भैया मेरा तीस डॉलर और महीने के चार सौ डॉलर हमारा रेवेन्यू हो रहा है और आपको भी इसमें काम करना चाहिए। फिर धीरे धीरे क्या हुआ ना, मैंने ऐसा पर्सनली फील किया कि लोग यू आर एल ढकना स्टार्ट कर दिए, पब्लिशर आईडी, पब्लिशर आईडी लोग ढकना स्टार्ट कर दिए। तब भी मुझे कुछ हद तक चीज़ें ठीक लगी जो यू आर एल बार में होता था। उसके बाद अचानक क्या हुआ कि लोग पूरा एड्रेस बार यानी कि पूरा यू आर एल बार ही लोग हाइड करना स्टार्ट कर दिए, ब्लर करना स्टार्ट कर दिए। और जैसे ब्लर किए वैसे रेवेन्यू इनकी तीन सौ जो महीने की थी वो महीने की तीस हज़ार और तीन हज़ार डॉलर होना स्टार्ट हो गई। तो देखो यार, बिल्कुल हार्ड आज के समय में नहीं है एक डिज़ाइनर को पकड़ना और उनको ये बोलना कि भैया तुम एडसेंस का एक क्लोन बनाओ और वो मुझे दे दो, जिससे मैं अपने यूट्यूब पे लोगों को डॉलर्स की खेती और ये गर्मा गर्म जो डॉलर की प्लेटिंग है ये लोगों को दिखा के मैं व्यूज़ बटोरूँ। Uh, मैं ये कहीं से क्लेम नहीं कर रहा हूँ कि यूट्यूब पे सारे वीडियो फेक हैं, बट मैं पर्सनली ऐसा फील कर रहा हूँ कि आज के समय में यूट्यूब लोगों को इतनी ज़्यादा आज़ादी दे रही है, लोगों को डिसाइड करना है कि वो लोगों को क्या, यानी कि क्रिएटर्स को डिसाइड करना है कि वो लोगों को क्या दिखाएंगे, और वही दिख रहा है। और लोग ये सारी चीज़ें देख के, यंगस्टर ये सारी चीज़ें देख के पागल हो जा रहे हैं और उस पागलपन के साथ बहुत सारा पैसा स्पेंड कर रहे हैं, प्लगइन्स खरीद रहे हैं, थीम खरीद रहे हैं, उनके अफिलिएट लिंक से होस्टिंग खरीद रहे हैं, डोमेन खरीद रहे हैं, और कहीं ना कहीं एक मिस गाइडेंस यूट्यूब पे चल रहा है, राइट। लोग दिखा रहे हैं कि भैया आज देखो मेरा तीन सौ डॉलर आज की अर्निंग हुई है और किसी किसी की हो भी रही है, लेकिन वो ये नहीं बता रहा है कि भैया इस एक वेबसाइट, इस एक न्यूज़ वेबसाइट के पीछे हम चार दोस्त या फिर चालीस लोग मिलकर काम कर रहे हैं, राइट। उस मैन पावर के बारे में कोई नहीं बता रहा है, उस हार्ड वर्क के बारे में कोई नहीं बता रहा है। सबको ये लग रहा है कि भैया मैं भी इनकी तरह अगर ताज़े ताज़े वेबसाइट बनाऊंगा तो मैं भी ऐसे ही मैं भी पैसे बनाना स्टार्ट कर दूंगा। लोगों को ये चीज़ें बहुत आसान लगने लग रही है, राइट। तो उसके पीछे का हार्ड वर्क कोई नहीं डिस्कस कर रहा है। तो इस मिस गाइडेंस से थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम है। मैंने यूट्यूब पे बहुत सारी गलतियां करी हैं, लेकिन इस 2024 में मैं चाह रहा हूं कि यूट्यूब पे कुछ ऐसे कंटेंट अपने वीडियो के थ्रू लेके आऊं जिससे वाकई लोगों को मदद हो पाए, ना कि मैं उनको मिसगाइड करूं, राइट। तो आगे बढ़ने से पहले बहुत सारी चीज़ें यार डिस्कस करने को, अभी मैं देखूं तो 10 मिनट का वीडियो ऑलरेडी बन गया है और अगर मैं बातें करूं तो यार बहुत लंबा कर सकता हूं। मैंने बताया कि मुझे सिखाने का और एक्सप्लेन करने का बहुत ज़्यादा आदत है और समटाइम दोस्तों से पता चलता है कि यार तू बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करता है। खैर आगे हम वीडियो में बढ़ते हैं जहाँ पे हम थोड़ा सा बात करेंगे कि यार 2024 में जो अपडेट्स आ रहे हैं।
जो ये गूगल के अपडेट्स हैं जिसमें लोग इतना परेशान हैं कि अचानक से ये अपडेट आया और हमारी वेबसाइट की बैंड बज गई, सीधे हमारी वेबसाइट जो हमारे खुद के आर्टिकल्स थे वो पेनलाइज हो गई, जो एआई वाले आर्टिकल थे वो बहुत अच्छा काम कर रहा है, किसी का उल्टा है। तो एग्जैक्टली ये क्या चल रहा है? और उसके बाद या उससे पहले हम कुछ चीज़ें और समझते हैं, blogging का रिवोल्यूशन समझते हैं, आगे कैसे blogging करनी है, नहीं करनी है, ये थोड़ा बहुत बात करेंगे, राइट। अगर मैं आज से you know सात आठ साल पहले जाऊँ जब मैंने blogging स्टार्ट किया था, 2015-16 की मैं बात बता रहा हूँ, जब इंटरनेट बहुत लिमिटेड था, यानी कि शायद जियो नहीं आया था, जियो काफ़ी लेट सत्रह में या सोलह में आया था, उस समय जियो की शुरुआत थी या फिर नहीं आया था, मुझे बहुत अच्छे से याद नहीं है। उस समय स्टार्ट हुआ जब मेरे लाइफ में blogging, ऐसा मुझे लगता है, मैं अपना पर्सपेक्टिव यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। तो उस समय क्या हुआ ना कि इवेंट blogging आया। इवेंट blogging क्या था, व्हाट्सएप पे व्हाट्सएप पे लोगों को शेयर्स आने स्टार्ट हुए कि Anand Kumar wishes you happy Holi और Anand Kumar wishes you happy Dussehra, happy Christmas and ऐसे करके बहुत सारे व्हाट्सएप शेयर होना स्टार्ट हो गया। तो उसमें क्या होता था, एक लिंक होता था, उस लिंक पे लोग क्लिक करते थे, तरह तरह के एनिमेशंस आते थे, लोग अपना नाम डालते थे और दूसरे को शेयर करते थे। ये कुछ स्क्रिप्ट्स आते थे, यानी कि एच टी एम एल के कोड्स होते थे, लोग उसी में अपने एड्स लगाते थे और ऐसे करके व्हाट्सएप पे अगर वो वायरल हो जाता था, बड़ी अच्छे पैसे बनते थे। तब तक अचानक इन्हीं लोगों को पता चला कि भैया एस ई ओ जैसा भी कुछ होता है। इन लोगों ने डोमेन लिया दीपावली डॉट कॉम, तो एक्स वाई जेड डॉट कॉम। अब क्या हुआ, दीपावली डॉट कॉम पे लोगों ने अपना स्क्रिप्ट डाला, स्क्रिप्ट नहीं बल्कि एक अच्छा सा आर्टिकल लिखा और उसमें बड़ी अच्छे से दीपावली के बारे में, यानी कि किसी भी इवेंट के बारे में लोग लिखना स्टार्ट किए। अब जब भी वो इवेंट का दिन आता था, लोगों को मिलियंस में ट्रैफिक आती थी। बड़ी कमाल का ये टेक्निक था कि इस चीज़ को ऑनलाइन कर दिया गया, ऑर्गेनिक कर दिया गया, ये तरीका था। इसके साथ साथ मैं इस तरीकों का डेड होने का रीज़न भी मैं बताऊंगा, तो बहुत मज़ा आने वाला है। तो इस तरह से इवेंट blogging स्टार्ट हुआ। अचानक एक दिन ये इवेंट ब्लॉगर जब मॉर्निंग में उठे तो इन्होंने देखा कि यार एनडीटीवी, आज तक और बड़ी-बड़ी न्यूज़ साइट वाले इनको आउटरैंक करके ऊपर आ गए हैं। यानी कि ये जो blogging थी, इवेंट blogging, ये हंड्रेड परसेंट लेजिट थी। न्यूज़ वालों ने इस इवेंट्स पे कवर करना स्टार्ट कर दिया। अब इसमें इवेंट ब्लॉगर्स की बच गई बैंड, क्योंकि वो बीस दिन पहले स्टार्ट किए थे, उनकी वेबसाइट की कोई भी अथॉरिटी नहीं है, कोई भी बैकलिंक्स नहीं है, बहुत ही कम अथॉरिटी के साथ वो अच्छा ट्रैफिक गेन करते थे, बेसिक ऑन पेज भी करते थे, उनका काम हो जाता था, राइट। ये पाँच सात साल पहले की मैं बात बता रहा हूँ, दो हज़ार पंद्रह सोलह की, राइट। तो अचानक इस नीच की बैंड बता दिया न्यूज़ साइट वालों ने और बड़ी वेबसाइट्स ने। उसके बाद आ जाता है एपीके नीच या फिर डाउनलोड नीच। एपीके नीच में क्या होता था, आ, कुछ ऐसे ऐप होते थे जो क्रैक्ड होते थे, मोडेड होते थे या हैक्ड वर्जन होते थे, जो ऑब्वियसली जो पेड होते थे, जो प्ले स्टोर पे ऑलरेडी पेड होते थे, जो लोग खरीद नहीं पाते थे, वो गूगल पे आके सर्च करते थे। इस सर्च इंटेंट को लोग समझते हुए इस तरह का ब्लॉग बनाए जहाँ पे तरह तरह के पेड एप्लीकेशन, क्रैक्ड एप्लीकेशन लोगों ने क्या किया, डालना स्टार्ट किया। एपीके फाइल जो एंड्रॉयड ऐप में इंस्टॉल होती है, I hope कि आपको पता होगा, राइट। कुछ इस तरह के सॉफ्टवेयर्स भी लोग डालना स्टार्ट किए। अब इसमें क्या हुआ कि जो सॉफ्टवेयर ओनर थे वो परेशान हो गए कि भैया हमारे ऐप का सेल क्यों कम हो रहा है। तो उनको पता चला कि लोग ब्लॉग पोस्ट के थ्रू हमारे सॉफ्टवेयर का क्रैक, मॉडेड, हैक्ड वर्जन लोग लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले गूगल को नोटिफाई करना स्टार्ट किया, डीएमसीए क्लेम करना स्टार्ट किया। गूगल को ये चीज़ पता चला, उन्होंने सबसे पहले क्या किया, आपको पिनलाइज करना स्टार्ट किया कि आप इस तरह का कोई भी कीवर्ड अपने ब्लॉग पोस्ट में यूज़ नहीं कर सकते, किसी ब्रांड को इस तरह से यूज़ नहीं कर सकते, hack mod cracked activation activated इस तरह की चीज़ें आप नहीं कर सकते। मतलब गूगल जैसे आइडेंटिफाई करता था कि यहाँ पे हैक्ड वर्जन को पब्लिश किया जा रहा है, वैसे उनका एडसेंस बैन करना स्टार्ट कर दिया। और जो लोग ऐसी वेबसाइट्स के साथ एडसेंस अप्लाई करते थे उनका एडसेंस कभी भी अप्रूव नहीं होता था। इस तरह से इस कैटेगरी को भी मैंने डेड होते हुए देखा, लोगों का इंटरेस्ट कम होते हुए देखा। अभी भी इवेंट ब्लॉगर्स भी हैं, अभी भी एपी के नीश में भी लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन वो नंबर्स 95% कम हो गए, जिसमें you know छोटे ब्लॉगर्स आते हैं, राइट। अब इस you know दोनों नीश की अगर मैं बात करूं, जो इसमें दिग्गज है वो समझ रहा है कि भैया मेरे को कैसे काम करना है। दिग्गज यानी कि वही एपीके का लोग माइक्रो नीश बनाना स्टार्ट कर दिए, एक छोटे छोटे वेबसाइट्स, एक एक ऐप के अलग अलग वेबसाइट्स लोग बनाना स्टार्ट किए। एक बैन हुआ, दूसरे पे काम कर रहे हैं। अब बैन होने का धीरे धीरे रीज़न समझ में आ गया, लोग क्रैक्ड हैक्ड वाले कीवर्ड कम यूज़ करना स्टार्ट किए, लोग इमेज में लिखना स्टार्ट कर दिए और ऐसे करके अपनी वेबसाइट रैंक करा के लोग अच्छा खासा ट्रैफिक गेन अभी भी कर रहे हैं या कर रहे थे। बाकी मैंने एपीके नीश को काफ़ी दिनों से नहीं देखा है, राइट। उसके बाद आ जाता है जॉब नीश। अब तक क्या हुआ था ना कि लोगों के हाथ में जियो फ़ोन आ गया था और लोगों को इंटरनेट फ्री में मिलने लगा था और लोग समझना स्टार्ट कर दिए थे कि भैया BLOGGING क्या होता है, यूट्यूब पे आना स्टार्ट कर दिए थे। यूट्यूब पे आके देखते थे कि भैया BLOGGING से ऐसे पैसे बनाए जा सकते हैं, एडसेंस क्या है, एसईओ क्या है, ये चीज़ें समझना स्टार्ट कर दिए थे। तो ये एपीके के साथ साथ जो गांव में लोग थे जिनको Hindi में आती थी, यानी कि Hindi जिसको आती थी वो Hindi में BLOGGING करना स्टार्ट कर दिए, वो जॉब पोस्ट करना स्टार्ट कर दिए, योजना वाली वेबसाइट बननी स्टार्ट हो गई। ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें यूट्यूब से लोग सीख के करना स्टार्ट कर दिया। अब इस कैटेगरी में जहाँ पे जॉब कैटेगरी में, रिजल्ट कैटेगरी में, यानी कि सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम का जो ऑल्टरनेटिव वेबसाइट था, इस कैटेगरी में जहाँ पे लोग 300 लोग थे, अब वो हो गए 3 लाख। सोचो, एक जॉब पोस्ट हो रही है, एक जॉब आ रही है, एक वैकेंसी आ रही है, अब उसको 3 लाख लोग पोस्ट कर रहे हैं। भैया गूगल पे तो 5 ही को ट्रैफिक मिलने वाली है, 10 को मिलने वाली है, दूसरे पेज पे आजकल कौन जाता है? तो बाकी के 2.5 लाख लोग, 3 लाख लोग तो फेल ही हो रहे हैं ना। तो यहाँ पे कहानी ये थी कि आ, इस तरह से जॉब और योजना नीश स्टार्ट हुआ और इस कैटेगरी में आज बहुत लोग काम कर रहे हैं और बहुत अच्छे पैसे भी बना रहे हैं। लेकिन इस कैटेगरी में भी काफ़ी हाई अथॉरिटी वेबसाइट्स आ रही हैं। इस कैटेगरी का एक और ड्रॉबैक मुझे लगा, जिन्होंने पहले से अथॉरिटी गेन करके रखा है वो अलग बात है, लेकिन नई वेबसाइट्स क्योंकि ये एक ही न्यूज़ है, सब लोग कॉपी कर रहे हैं, सेम रिजल्ट, सेम योजना, सेम you know job, ये सारी चीज़ें सब एक ही चीज़ क्लोन कर रहे हैं, तो ऐसे में प्लेगरिज्म बहुत होती है। इस वजह से मुझे लगता है एक नई वेबसाइट इसमें सस्टेन नहीं कर पाती है, अथॉरिटी गेन नहीं कर पाती है। तो प्रॉब्लम ये है कि आज यूट्यूब का एक बड़ा ड्रॉबैक है, जो चीज़ एक बंदा कर रहा है वो सबको करना है। एक बंदा न्यूज़ वेबसाइट बना दिया तो सारे तीस हज़ार लोगों को करना है, वही करना है, सेम करना है। बल्कि BLOGGING का यार एक डिफरेंट फंडा है जो हम लास्ट में बात करेंगे। अभी के लिए हम बात करते हैं अगला जो रिवोल्यूशन आया वो क्या था? अफिलिएट मार्केटिंग की थी। अफिलिएट मार्केटिंग में यानी कि अमेजॉन अफिलिएट पे लोग बहुत लोग काम करना स्टार्ट किए। आज के डेट में अगर अफिलिएट की हम बात करें तो एक डिफरेंट डिफरेंट अफिलिएट की तरफ लोग जा रहे हैं, लेकिन उस समय अमेजॉन अफिलिएट यानी कि 2018 की मैं बात कर रहा हूँ, अमेजॉन अफिलिएट्स की बहुत बड़ी बूम आई थी, क्योंकि लोग इंडिया में बैठ के बाहर बीन बैग, माइक, हेडफोन कुछ भी बेच रहे थे और सब पे सात आठ परसेंट दस परसेंट का कमीशन आता था। कुछ कैटेगरीज ऐसी थी जिस पे वाकई आठ से दस परसेंट का कमीशन आता था, राइट। मतलब अच्छा खासा लोगों की रेवेन्यू हो रही थी एडसेंस सॉरी अमेजॉन अफिलिएट से। फिर अचानक क्या हुआ, एक दिन उनको मेल आया कि भैया आपकी रेवेन्यू सॉरी आपका जो कमीशन है वो आठ परसेंट से अब चार परसेंट हो गया, इस कैटेगरी का अब तीन परसेंट हो गया, इस कैटेगरी का अब दो परसेंट हो गया, यानी कि फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा इनकी कमीशन स्प्लिट हो गया, कट ऑफ हो गए। सोचो एक बंदा जो एसईओ करके अपनी वेबसाइट को रैंक कराया हुआ है, उसकी वेबसाइट पे उतनी ही ट्रैफिक आ रही है, लेकिन उसकी रेवेन्यू फिफ्टी परसेंट कम हो गई। जो बंदा हज़ार डॉलर कमाता था अब वो चार पाँच सौ डॉलर भी नहीं कमा पा रहा है। इस तरह से इस कैटेगरी से भी लोगों के इंटरेस्ट कम हुए, ख़त्म आज भी नहीं हुए। एंड uh, इसी तरह के रिवोल्यूशंस मैंने देखे हैं, इसी तरह का मैंने ट्रेंड देखा है। आज के समय में अगर मैं 2024 में बात करूं तो लोग ट्रेंडिंग टॉपिक पे लिखना बहुत पसंद कर रहे हैं, क्योंकि यूट्यूब नाम का जो कीड़ा है आ, उस पर लोग जाके देख के, लोगों के रेवेन्यू देख के लोग पागल हो गए और सबको वही करना है, सबको करना है न्यूज़ वेबसाइट, सबको करना है योजना वेबसाइट, सबको करना है ट्रेंडिंग टॉपिक कवर, किसी को यूनिक नहीं सोचना है। मैं फिर बता रहा हूँ, हर एक कैटेगरी जो भी मैंने बताया इसमें बहुत सारे दिग्गज हैं। प्रॉब्लम वो है जो बंदा you know अभी अपना कॉलेज ख़त्म किया, अपना स्कूल ख़त्म किया, वो लाइफ में कुछ और कर सकता था, वो बंदा यूट्यूब पे आता है और इन लोगों के वीडियोस देखता है, डॉलर्स की खेती देखता है और वो पागल हो जाता है और कहता है कि यार मेरे को भी इसी तरह से यूट्यूब BLOGGING से पैसे कमाने हैं। उसके पीछे का हार्ड वर्क, उसके पीछे का नीचपना नहीं समझ पाता है। I am sorry कि मैं ऐसे वर्ड्स में यूज कर रहा हूँ, बट एग्जैक्टली आज यूट्यूब पे यही हो रहा है। 2024 में BLOGGING आसान नहीं है, इतना आसान नहीं है कि एक ट्वेल्थ का स्टूडेंट, एक टेंथ का स्टूडेंट सब कुछ छोड़ के अगर वो BLOGGING कर रहा है तो वो सक्सेस ही हो जाएगा, वो सक्सेस हो जाए, ऐसा सक्सीड हो जाए, ऐसा हंड्रेड परसेंट पॉसिबल नहीं है, राइट। क्योंकि जिस कैटेगरी में वो काम करने जा रहा है, जिस कैटेगरी के लिए उसका ब्रेन वॉश किया जा रहा है, उस कैटेगरी में ऑलरेडी हज़ारों लाखों लोग काम कर रहे हैं। कोई यूनिक सोचने का सलाह नहीं दे रहा है, या फिर उसका ब्रेन वॉश इतना कर दिया जा रहा है कि भैया चार चौदह साल का लड़का एक करोड़ कमाता है, चार साल का ब्लॉगर अभी पचास लाख रुपए कमा रहा है, नाइन्थ में पढ़ता हुआ लड़का नब्बे हज़ार रुपये पर मंथ कमा रहा है। इस तरह के जब वो थंबनेल्स देखता है तो उसके आंखों में डॉलर्स बन जाते हैं, वो भी सपने देखने लगता है और ऐसे में वो अपनी बैंड बजा लेता है। जो बंदा you know life में कुछ और कर सकता था वो BLOGGING के चक्कर में पड़ता है और अपना टाइम बर्बाद कर देता है। अब सोचो उसने दो साल BLOGGING किया, एक साल BLOGGING किया, अब उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, उसका इंटरेस्ट आज BLOGGING में ही है क्योंकि उसने और किसी डायरेक्शन में नहीं देखा। तो अब बंदा वो क्या करे? अब यहाँ कहानी शुरू हो जाती है उस बंदे की कि जिनको कुछ नहीं आ रहा है उनको यूट्यूब करना है। अब यही बंदे आ जाते हैं यूट्यूब पे, क्योंकि इनको अब सारी चीज़ें पता है कि कहाँ कहाँ वो असमर्थ हुए हैं, कहाँ कहाँ उनको प्रॉब्लम आई है, वही चीज़ें वो डिस्कस करना स्टार्ट कर दे रहे हैं। लोगों के वीडियोस को देख के एक नए वीडियोस बना दे रहे हैं। यही आज यूट्यूब पे चल रहा है। शायद उनके एक लाख व्यूज़ में से एक परसेंट लोग भी आज उनके अफिलिएट लिंक से होस्टिंग परचेस कर लें तो वो इतने पैसे बना सकते हैं जितना कि BLOGGING से एक नॉर्मल बंदा नहीं बना सकता है। यही बंदा अगर BLOGGING में जाए तो उतना पैसे नहीं कमा सकता है। लेकिन इस कैटेगरी में अगर अफिलिएट से इतने लोग उनकी आ, आ, उनके अफिलिएट से इतने लोग अगर होस्टिंग आ, आ, कोई भी डिजिटल प्रोडक्ट अगर बाय कर रहे हैं, थीम प्लगइन्स, डोमेन कुछ भी बाय कर रहे हैं, वीपीएन्स बाय कर रहे हैं, तो ऐसे में उनको बहुत अच्छा कमीशन आता है जो BLOGGING इतनी आसानी से नहीं दे पाएगा। तो मुझे लगता है कि यार ये एक रीज़न है कि इस रीज़न की वजह से आज यूट्यूब पे इतने लोग शिफ्ट हो गए हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि एग्जैक्टली अगर आपको 2024 में BLOGGING करना है तो क्या आपको स्टार्ट करना चाहिए। पता नहीं क्यों आज मेरा दिल कर रहा है ना कि मैं बोल दूं कि नहीं आज आपको आ, चलो इसको इस तरह से करते हैं। देखो यार, अगर आप नए, आप बिगिनर हो, आप BLOGGING नहीं समझ पा रहे हो, आप एकदम नए हो, मैं बोलूँगा कि BLOGGING पे बहुत ज़्यादा फोकस मत करो, क्योंकि BLOGGING 2024 में आसान नहीं है, बिल्कुल आसान नहीं है। आज अगर देखा जाए तो ऐसे ऐसे अपडेट्स आ रहे हैं कि लोग खुद परेशान हैं, यार मेरी एआई वाली आर्टिकल बहुत अच्छा रैंक कर रही है, मेरा जो आ, आ, जो हार्ड हार्ड वर्क करके जो मैंने आर्टिकल लिखा था वो पेनलाइज हो गई, वो डाउन हो गई, ऐसा क्यों हो रहा है? तो यार मैं एक चीज़ बताऊँ, मुझे लगता है कि यार गूगल अभी भी अपने आप को टेस्ट कर रहा है, उसको नहीं पड़ी है कि आपकी वेबसाइट के साथ क्या हो रहा है, उसको अपना सर्च सिस्टम स्ट्रॉन्ग करना है, उसमें आर एन डी में वो बहुत परेशान है। गूगल के अपडेट्स में मैं देखता हूँ कि आज वेबसाइट डाउन हुई और तीन दिन बाद जाके अप हो जाती है, तीस दिन बाद जाके अप हो जाती है। तो गूगल खुद अपने प्रोडक्ट को स्ट्रॉन्ग करने में लगा हुआ है। और ऐसे में मैं नए ब्लॉगर्स को नहीं बोलूँगा कि भैया तुम आओ, तुम डोमेन होस्टिंग खरीदो और तुम भी लग जाओ वही डॉलर्स कमाने के चक्कर में, जो कि आसान नहीं है। तो लाइफ में कुछ और इंटरेस्ट है, वहाँ पे थोड़ा सा अपने आप को पुश करो। और कितना नेगेटिव तरीके से मैं इस इस डायरेक्शन में आपको पुश कर रहा हूँ, बट ठीक है यार, लोगों का लाइफ बर्बाद करने से कहीं अच्छा है। देखो स्किल सीखना एक अलग चीज़ है, लेकिन पूरी तरह से एक अंधा भक्त हो जाना ये थोड़ा सा गलत है, राइट। बाकी अगर आप पुराने क्रिएटर्स हो, ब्लॉगर हो और आपको you know लगता है कि नहीं आप अभी भी सस्टेन कर सकते हो, आप थोड़ा सा गूगल से पंगा ले सकते हो, तो आने वाले वीडियोस में हो सकता है कि कुछ चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। बड़ी संभल के सारी चीज़ों में काम करना पड़ेगा। मेरे भी कुछ वेबसाइट्स थे जो बिल्कुल आप ही की तरह you know penalise हुई है। मैंने बहुत सारी चीज़ें लाइफ में करी है, मैंने ब्लैक हैट भी यूज़ किया है, मैंने अच्छे से आर्टिकल भी लिखा है। तो बहुत सारी चीज़ें मैं खुद मिक्स फीलिंग है, मैं खुद नहीं समझ पा रहा हूँ कि गूगल क्या कर रहा है, राइट। तो बस ये है कि बाकी गूगल पे छोड़ दो और आप थोड़ा सा भक्ति दिखाओ और अपनी शक्ति का इस्तेमाल करते हुए अच्छे से आर्टिकल लिखो। जो भी कर रहे हो बड़ी आराम से, एसईओ जैसा कुछ बहुत ज़्यादा नहीं होता है, यानी कि एक बेसिक एसईओ के साथ भी आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। बाकी मैंने इस तीन सालों में मैंने एक चीज़ देखा है कि गूगल बाकी चीज़ों को छोड़ के इस समय आर्टिकल को जितना आप हेल्पफुल लिखेंगे, जितना बढ़िया लिखेंगे, जितना स्ट्रॉन्ग लिखेंगे, उतना ही ज़्यादा आपकी वेबसाइट you know rank होगी। एक जवाब मैं दे देता हूँ, जो लोग ये सोच रहे हैं कि भैया एआई वाला आर्टिकल आज रैंक हो रहा है, बल्कि कुछ लोगों का वही डाउन जा रहा है और किसी का you know खुद का लिखा हुआ आर्टिकल डाउन जा रहा है, तो भैया हो सकता है कि आप एआई से बेकार ग्रामर का इस्तेमाल किए हो। कोई ज़रूरी नहीं है कि भैया आप हाथ से लिख रहे हो तो आपकी राइटिंग स्टाइल और आपका आर्टिकल लोगों के लिए हेल्पफुल होगा, लोगों को मदद मिल पाया होगा। अगर आपकी आर्टिकल पे कोई भी लैंड कर रहा है और वो रुक नहीं रहा है तो भैया वो आर्टिकल बेकार है, भले ही आप खुद लिखे हो या फिर बराक ओबामा से लिखा लो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। इट्स ऑल अबाउट कि आपकी वेबसाइट से लोगों को कितना मदद हो पा रहा है। ये चीज़ गूगल को समझने के लिए समय नहीं लगता है। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बात हो गया, 20-25 मिनट का वीडियो, और बिल्कुल आइडिया नहीं था कि मैं इतना लंबा बोलूँगा। वही है कि सिखाने का और बोलने का बहुत ज़्यादा आदत है। अगले वीडियो में हम थोड़ा सा आ, कोशिश करते हैं कि 2024 में हम blogging को एक अलग नज़र से देखें, एक अलग तरीके से देखें और एक स्ट्रॉन्ग अप्रोच लेके चलें। अगर हम ब्लॉग सेटअप कर रहे हैं तो एक स्ट्रॉन्ग तरीके से करें, स्पीड ऑप्टिमाइज़ कर रहे हैं तो ऐसा करें कि भैया जो गूगल को भा जाए, सर्च इंजन को पसंद आए, राइट। एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा, जब भी आप गूगल पे कुछ भी सर्च करते हो ना तो गूगल दिखाता है कि सर्च्ड इन इतना सेकेंड, इतना मिली सेकेंड्स। गूगल इसको अपना you know USP मानता है, राइट, अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट मानता है। इसी तरह से आप भी अपनी वेबसाइट को फास्ट करें, आर्टिकल लिखें, ऐसा लिखें कि भैया अपने को खुद को पढ़ के मज़ा आ जाए, राइट। बाकी ऐसा नहीं है कि यार अपने आर्टिकल को खुद देख के खुश हो जाओ कि नहीं भैया हमारा आर्टिकल अच्छा है। स्ट्रांग होना चाहिए, लोगों को हेल्प करता हुआ होना चाहिए। बाकी चीज़ें जैसा होगा वैसा हम आगे वीडियोज़ में सीखेंगे, समझेंगे। और यार आज के इस वीडियो से अगर किसी को हर्ट हुआ हो तो प्लीज़ मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि I don't know कि मैंने क्या गलत बोला है। बट एक चीज़ है कि अगर आप नए ब्लॉगर हो या blogging इंडस्ट्री में आपको जंप करना है तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करके किसी चीज़ पे स्पेंड मत करो, किसी चीज़ पे स्पेंड मत करो। पहले सीखो, चीज़ों को एनालाइज करो। अगर आपको होस्टिंग चाहिए किसी से हेल्प ले लो कि भैया तुम्हारे होस्टिंग पे क्या मैं अपना एक डोमेन पॉइंट कर सकता हूँ। एक बार ब्लॉग स्पॉट पे अपने आप को ट्राई करो कि ब्लॉग स्पॉट फ्री वाली वेबसाइट्स पे क्या मैं दस आर्टिकल लिख सकता हूँ। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि जो डोमेन होस्टिंग लेने के बाद पाँच पोस्ट भी नहीं करते हैं, गिव अप कर देते हैं। इसमें आपका बहुत नुकसान है। तो सबसे पहले अपने पोटेंशियल को ट्राई करें, राइट। सो यस, समझते हैं अगले वीडियोज़ में, आने वाले वीडियोज़ में कि कैसे आगे बढ़ना है। uh, मेरे चैनल पे आपको blogging का कम वीडियो, टेक्निकल वीडियो आपको ज़्यादा मिलेंगे। और यस, ख़त्म करते हैं आज के इस वीडियो को। और आई आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। बहुत बेकार लगता है कि यार इतने व्यू के बाद पचास लाइक है, साठ लाइक है। अनबायस्ड नहीं, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके एक कमेंट जरूर ड्रॉप करना। मेरे लिए कुछ सुझाव हो तो वो भी ड्रॉप करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी blogging.